अस्सलाम वालेकुम। 2024 का Parliament election BJP versus India alliance होगा। इंडिया अलायंस में टोटल कांग्रेस के साथ साथ टोटल 26 पॉलिटिकल पार्टीज है। ये सारे 26 पॉलिटिकल पार्टीज का मकसद एक ही है कि किसी भी सूरत में तीसरी मर्तबा नरेंद्र मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर बनने से रोका जाए, ताकि हमारे मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन को बचाया जा सके, ताकि जो फाइनेंशियली हालात मुल्क के तबाह हो चुके हैं उसको सुधारा जा सके और जो मुसलमानों पर, जो माइनॉरिटीज़ पर इस मुल्क में जुल्म हो रहा है उसको रोका जाए। इसी मकसद से ये टोटल 26 पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर यह तय किया है कि हम अब की बार किसी भी सूरत में BJP को सरकार बनाने नहीं देंगे। मगर कुछ दूसरे रीजनल पार्टीज और भी है, जैसा कि तेलंगाना की BRS पार्टी है। ये लोग इंडिया अलायंस से बाहर रहते हुए बैकडोर से पूरा BJP को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि तीसरी मर्तबा BJP इख्तिदार में आए। इसी प्लानिंग के तहत BJP और BRS में एक खुफिया माहिदा किया गया तेलंगाना के 17 एमपी सीटों को लेकर। ये उसमें यह तय किया गया है कि आठ तेलंगाना के 17 सीटों में से आठ सीटों पर BRS अपने स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स को उतारेगी और यहां से BJP के आठ डम्मी कैंडिडेट्स रहेंगे और दूसरे आठ सीटों पर BJP के स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स रहेंगे और यहां से BRS के आठ डम्मी कैंडिडेट्स रहेंगे। इस तरह से ये दोनों पार्टीज ने मिलकर 16 सीटों पर मुकाबला करने का तय किया है। रहा सवाल सत्रहवीं सीट का जो हैदराबाद पार्लियामेंट की है, ये दोनों साथी मिलकर अपने तीसरे साथी को बचाने की पूरी मुमकिनाना कोशिश करेंगे। इस तरह ये तीनों पार्टियों में सत्रह सीट डिवाइड हो चुके हैं। इन तीनों का मकसद एक ही है कि किसी भी सूरत में इंडिया अलायंस को नुकसान पहुंचाए। इसी प्लानिंग के तहत BRS को BJP ने एक जिम्मेदारी दी है कि असेंबली, तेलंगाना के असेंबली इलेक्शन में मुसलमानों ने बहुत ज्यादा कांग्रेस की तायीद में वोट दिया, लिहाजा मुस्लिम वोटों को डिवाइड कीजिए। इसी प्लानिंग के तहत BRS ने एक चार फिल्में बनाई। BRS की कलवा कुंटला फैमिली की तरफ से चार फिल्म बनाए गए, जिसमें से दो फिल्म अभी रिलीज हो चुके और दो फिल्म रिलीज होना बाकी है। पहली फिल्म केटीआर साहब की आई, जिसमें उन्होंने बहुत अच्छी एक्टिंग की। उनके, उनको एक ट्वीट आता है, वो ट्वीट में आ, कोई जुबली हिल्स कॉन्स्टिट्यूंसी के बोरा बंडे इलाके के कोई इब्राहिम नाम के शख्स उनको ट्वीट करते हैं केटीआर साहब को और कहते हैं कि केटीआर साहब आप एक बहुत अच्छे लीडर है, मेरी आप दावत कबूल कीजिए, मेरे घर पर आइए, मेरे साथ डिनर कीजिए। तो ट्वीट पर ही केटीआर साहब उनकी दावत को कबूल कर लेते हैं और उनके घर पहुंचते हैं और उनके घर जाके नीचे दस्तरखान पे बैठ के उनके साथ बिरयानी खा के आते हैं। यही केटीआर साहब कल तक जब इख्तिदार में थे तो इनकी पार्टी के तेलंगाना के सबसे बड़े पोजीशन रखने वाले माइनॉरिटी लीडर महमूद अली साहब होम मिनिस्टर रहते हुए इनके कैंप ऑफिस को इनसे और इनके वालिद मोहतरम से मिलने के लिए जाते हैं तो उन्हें ये कहा जाता है कि आपका अपॉइंटमेंट नहीं है। गेट के अंदर से उनका सिक्योरिटी गार्ड कहता है कि आप जाइए, आपका अपॉइंटमेंट नहीं है, आपको अंदर दाखिला नहीं मिलेगा। तो मैं बोल के उनको वहां से हकाल दिया जाता है। तो मैं कहना चाहूंगा केटीआर साहब से कि केटीआर साहब, आप कल तक जब इख्तिदार में थे तो आप तेलंगाना के सबसे बड़ी पोजीशन रखने वाले महमूद अली साहब होम मिनिस्टर रहते हुए उनको गेट पे से हकाल दिया जाता था, और आज जब आप इख्तिदार में नहीं है तो एक अनजान आदमी के मामूली से एक ट्वीट पे आप उसके घर जाके उसके साथ बिरयानी खा के आते हैं। तो ये आप कि मुसलमानों के साथ हमदर्दी का दिखावा अब मुसलमानों में नहीं चलेगा। ये लोग अब मुसलमान अब आपको जान चुके, ये आपकी फ्लॉप फिल्म रही। दूसरी फिल्म हरीश राव साहब की रिलीज हुई। कल तक जब हरीश राव साहब इख्तिदार में थे तो इनके पास उलमा इकराम, मशाइखीन, दानिशमंद हजरात अपने कुछ मसाइल लेकर जाते थे तो और कहते थे कि हरीश राव साहब आपसे और सीएम साहब से हमें मिलने का मौका दीजिए, कुछ मसाइल है। तो ये कभी उन लोगों को टाइम नहीं देते थे, कभी उनसे मिलने की मिलना ज़रूरी नहीं समझते थे। दो या तीन दफ़ा उनको बाद वक्त ये कहा गया कि आप जाइए वया दारुस्सलाम आइए, तो वया दारुस्सलाम भी जब उलमा इकराम उन लोग सीएम साहब के पास, केसीआर साहब के पास उस वक्त गए, तो मैं समझता हूं कि 10 साल के दौर इख्तिदार में दो या तीन दफ़ा उलमाए दीन, मशाइखीन उन लोग से केसीआर साहब की कुछ मीटिंग हुई, वो भी आधे आधे घंटे की। तो केसीआर साहब दस साल में ये हरीश राव साहब और केसीआर साहब उलमा इकराम को दस साल में सिर्फ डेढ़ घंटे का कुछ अप्रॉक्सीमेटली टाइम दिए, और आज यही हरीश राव साहब हैदराबाद की ओल्ड सिटी के तालाब कट्टे इलाके के एक मदरसे में आते हैं और उलमा इकराम के साथ बैठ के दो दो घंटे उनके साथ करीब बैठते हैं, चाय पी के उनसे कहते हैं कि आ, हम सेकुलर है, हमारा आप लोग साथ दीजिए, हम आपके साथ है, हम आ, आपके लिए कोई मसाइल पर आवाज़ उठाएंगे। इस तरह से हरीश राव साहब ने कहा। मगर मैं हरीश राव साहब से कहना चाहूँगा कि हरीश राव साहब, अब आपकी आवाज़ उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कल तक जब आप इख्तिदार में थे उस वक्त आपको सिर्फ कलम उठाना था, मुसलमानों के मसाइल पर कलम उठा के आपको साइन करना था, मुसलमानों के मसाइल हल हो जाते थे। मगर कल आप कलम नहीं उठाए इख्तिदार में रहने के टाइम पे, और आज जब आप इख्तिदार में नहीं है तो इस वक्त आप आवाज़ उठाने की बात कर रहे हैं। तो आपकी ये फिल्म मुसलमान जान चुके, मुसलमान आपके दो चेहरे समझ चुके, अभी मुसलमान आपके बहकावे में नहीं आएंगे। अब तीसरी फिल्म इनकी कविता मैडम की आएगी, फिर उसके बाद चौथी फिल्म केसीआर साहब की आएगी, निज़ाम सरकार के बारे में बात करना शुरू करेंगे मुसलमानों को बहकाने के लिए। तो मैं आवाम से कहना चाहूँगा कि ये ये जो फैमिली है, ये फैमिली कोई गलत फैमिली नहीं है, ये कोई ख़राब लोग नहीं है, ये लोग अच्छे हैं, ये हमारे साथ वक्त देंगे, हमारी सुनेंगे, मगर कब? जब ये इख्तिदार में नहीं है तो। जब ये इख्तिदार में रहेंगे तो फिर हमें हमारे दरवाज़ों से, उनके दरवाज़ों से ही हमें हकाल दिया जाएगा, जैसा कि महमूद अली साहब को हकाल दिया गया था। तो इसी हिसाब से मैं मुसलमानों से अपील करना चाहूँगा कि इन लोगों को हमेशा इख्तिदार से बेदखल रखिए, ताकि ये फैमिली हमेशा हमारे कामों में आते रहे, हमारे, हमको वक्त देती रहे। अगर ये इख्तिदार में आ जाएंगे तो फिर हमें वक्त नहीं देंगे। तो जिस तरह से तेलंगाना के असेंबली इलेक्शन में मुसलमानों ने सेवेंटी थर्टी परसेंट का जो फार्मूला किया है, सेवेंटी परसेंट मुसलमानों ने कांग्रेस को वोट दिया और थर्टी परसेंट मुसलमान BRS को वोट दिया, मगर अब वो ऐसा इलेक्शन नहीं है। अब हिंदुस्तान के दो हज़ार चौबीस का जो Parliament Election है उसमें हमारे को मुल्क के आइन को बचाना है, कॉन्स्टिट्यूशन को बचाना है, शरीयत को बचाना है, हमारी बहन बेटियों के हिजाब को बचाना है। इन ये बहुत अहम मुद्दे हैं जो अब के इलेक्शन के बाद तय किए जाएंगे। तो लिहाजा अब के हंड्रेड बाई ज़ीरो का फार्मूला अपनाइए। तेलंगाना के मुसलमानों से मैं अपील करूंगा कि अब इंडिया अलायंस के साथ, कांग्रेस के साथ हंड्रेड बाई ज़ीरो का फार्मूला करिए। कांग्रेस को hundred out of hundred vote मिलना चाहिए और BRS को ज़ीरो वोट मिलना चाहिए। इसीलिए मैं आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि बहुत ही नाजुक वक्त है, इस पर सोच समझ के कदम उठाइए और कांग्रेस का इंडिया अलायंस का साथ दीजिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।